नमस्कार दोस्तों, आशा करता हूँ आप एवं आपके परिवारजन सभी स्वस्थ होंगे और इसी शुभकामना के साथ मैं आज का टॉपिक आपके सामने लेकर के आया हूँ, क्या फर्म बनाई जाए या कंपनी। बेसिकली क्या होता है सर, जब भी दो या दो से अधिक व्यक्ति आपस में मिलकर के एक साथ काम करने का विचार लाते हैं तो उनके सामने एक बड़ा प्रश्न होता है साहब, हम एक पार्टनरशिप फर्म बना करके काम करें या कंपनी बना करके काम करें। तो आज की वीडियो सर इसी प्रश्न पर आपको एक उत्तर देने का सरल प्रयास है। तो सबसे पहले दोस्तों आपके सामने मैं पॉइंट्स ऑफ डिफरेंस रख रहा हूं कि इन दोनों एंटिटीज यानी पार्टनरशिप फर्म और कंपनी के बीच में हमें किस किस आधार पर अंतर करना चाहिए। Number one, legal entity and nature of liability. Number two, formation expenses and process. Number three, annual compliance हमें क्या करनी पड़ेगी। और नंबर चार, टैक्सेशन एस्पेक्ट्स। तो इन्हीं बिंदुओं के अराउंड सर यदि हम अपनी समझ डेवलप करें तो हम ये डिसीजन लेने में सक्षम होंगे कि हमें पार्टनरशिप फर्म बनानी चाहिए या कंपनी। तो यहां पर सर अपना डिस्कशन शुरू करते हैं legal entity and nature of liability. Legal entity से मतलब क्या है? अगर आप एक पार्टनरशिप फर्म बनाते हैं सर तो उसकी सेपरेट लीगल एंटिटी यानी उसका पृथक वैधानिक अस्तित्व नहीं है। लेकिन अगर आप एक कंपनी बनाते हैं सर तो आपकी कंपनी के रूप में उसकी एक सेपरेट लीगल एंटिटी है। ये एक बहुत बड़ा डिफरेंस है, क्योंकि कंपनी अगर सेपरेट लीगल एंटिटी है तो दोस्तों वो सूट भी फाइल कर सकती है, यानी कोई विवाद होने पर कंपनी अपने नाम से सूट फाइल कर सकती है और कंपनी के अगेंस्ट भी सूट फाइल किया जा सकता है। लेकिन पार्टनरशिप फर्म जब तक रजिस्टर्ड नहीं होगी सर तब तक आप पार्टनरशिप फर्म के नाम पर सूट नहीं फाइल कर सकते। दूसरी बात दोस्तों, अगर आप एज अ पार्टनरशिप फर्म कोई एंटिटी बनाने जा रहे हैं तो उसकी लायबिलिटी अनलिमिटेड हो सकती है। अनलिमिटेड होने का मतलब क्या है? अगर मान लीजिए किसी वजह से मैंने मेरे मित्र के साथ मिलकर एक पार्टनरशिप फर्म बनाई और वो पार्टनरशिप फर्म किसी वजह से कोई पर्टिकुलर लीगल लायबिलिटी में उलझ गई, तो ऐसी लीगल लायबिलिटी में उलझने पर एक पार्टनरशिप फर्म जो कि normal partnership firm as per partnership act 1932 बनती है इंडिया में, उस केस में लायबिलिटी पार्टनरशिप फर्म पर अराइज होने पर पार्टनर्स की भी पर्सनल लायबिलिटी बनाई जा सकती है। और अनलिमिटेड लायबिलिटी का मतलब है कि पार्टनर्स को फर्म की लायबिलिटीज के लिए खुद की पर्सनल एसेट भी कंट्रीब्यूट करनी पड़ सकती है। इसके विरुद्ध दोस्तों यदि आप कंपनी बनाते हैं तो आपकी लायबिलिटी लिमिटेड रहेगी to the extent of share capital contributed. ये एक बहुत बड़ा डिफरेंस है जो कहीं ना कहीं आपको कंपनी बनाने की ओर प्रवृत्त करेगा। अब यहां मैं आपसे बात करता हूं दोस्तों फॉर्मेशन एक्सपेंसेस एंड प्रोसेस की। निश्चित रूप से दोस्तों पार्टनरशिप फर्म बनाना इजी तरीका है बनस्पत एक कंपनी बनाने के, क्योंकि कंपनी बनाने में आपकी जो प्रोसेस है वो इस प्रकार से चलती है कि सबसे पहले आपको जिस व्यक्ति को आप डायरेक्टर बनाना चाहते हैं उन्हें आइडेंटिफाई करें, उनके डायरेक्टर के आइडेंटिफिकेशन नंबर लगाएँ, कंपनी का नेम एप्लीकेशन लगाएँ, फिर उसके बाद जब आपका कंपनी का नाम अप्रूव होगा तो आपको बकायदा सारे डॉक्यूमेंट्स पूरे करके कंपनी का memorandum of association, article of association करके पूरा प्रोसेस निकल के आएगा। लेकिन partnership firm का फॉर्मेशन दोस्तों सरल है, आपको एक पार्टनरशिप डीड बनानी है। हालाँकि अगर मैं पार्टनरशिप एक्ट 1932 से चलता हूँ तो, तो सर आप ओरल पार्टनरशिप भी बना सकते हैं, लेकिन लिखित रूप में डीड होना निश्चित रूप से एडवाइजेबल है। तो अगर मैं फॉर्मेशन एक्सपेंसेस एंड प्रोसेस की बात करूँ तो partnership firm को बनाना इजी है, कम कॉस्टली है एज कंपेयर टू कंपनी बनाने के। एनुअल कंप्लायंस की बात करता हूँ दोस्तों, जब हमने एक कंपनी बनाई या एक फर्म बनाई तो एनुअल कंप्लायंस के पॉइंट ऑफ व्यू एक partnership firm में दोस्तों maintenance of books of account document generally mandatory नहीं है जब तक कि उसका टर्नओवर इनकम टैक्स के point of view tax audit limit जो जनरली 1 करोड़ 2 करोड़ प्लस का टर्नओवर है उससे ऊपर नहीं चली जाती। इसी प्रकार से एनुअल ऑडिट कराने की भी कोई रिक्वायरमेंट partnership firm में मैंडेटरी लागू नहीं होती, लेकिन कंपनी को तो एनुअली स्टेचुटरी ऑडिट करानी ही होती है दोस्तों। और आरओसी कंप्लायंस का मतलब क्या है कि आप अगर partnership firm है तो आपको कोई annual ROC compliance, registrar of company में कंप्लायंस की एनुअल बैलेंस शीट फाइनल करना, उसको किसी डिपार्टमेंट के पास फाइल करना जरूरी नहीं है। लेकिन अगर आप कंपनी बना रहे हैं तो आपको हर साल अपनी बैलेंस शीट फाइनल करना है, profit and loss account final करना है और उसको आरओसी के पास में फाइल करना है। तो एनुअल कंप्लायंस कॉस्ट कंपनीज के केस में यूजुअली ज्यादा रहती है। अब यहाँ देखिए दोस्तों, आपके साथ टैक्सेशन एस्पेक्ट डील कर रहा हूँ, जो एक बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है, जो एक महत्वपूर्ण एस्पेक्ट है जो आपको डिसाइड रखना है, जिसके बेसिस पर आप ये चीज तय करेंगे मुझे फर्म बनानी है या कंपनी बनानी है। अगर दोस्तों आप partnership firm बनाते हैं तो बाय डिफॉल्ट टैक्स रेट 30% है, जबकि आप मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर में कंपनी बनाएँगे नई तो आपको मात्र 15% टैक्स रेट लगेगा। और अगर आप कोई अदर कंपनी बनाते हैं तो 22%, 25%, 30% जो अलग-अलग रेट्स हो सकती हैं वो आप पर एप्लीकेबल होगी। अगर आप partnership firm बना करके प्रॉफिट का हिस्सा लेते हैं तो एज अ रिसिपिएंट आपके हाथ में वो प्रॉफिट एग्जम्प्ट आता है, यानी उस पर टैक्स नहीं देना। लेकिन अगर आप कंपनी के रूप में फॉर्मेशन करते हैं और आप कंपनी के शेयर होल्डर हैं और आपको जो कंपनी का प्रॉफिट शेयर है वो दोस्तों डिविडेंड के रूप में मिलता है, तो वो डिविडेंड आपके हाथ में टैक्सेबल होगा, चाहे आप मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर की कंपनी बनाएँ चाहे आप अदर कंपनी बनाएँ। अगर मैं रेमुनरेशन की बात करता हूँ दोस्तों, रेमुनरेशन से मतलब क्या है, मान लीजिए दो जने मिलकर के एक partnership firm बनाते हैं, वो partnership firm कुछ कमाती है, या दो जने मिलकर एक कंपनी बनाते हैं और कंपनी में दोनों शेयर होल्डर भी हैं, डायरेक्टर भी हैं, तो partnership firm पार्टनर्स को, डायरेक्टर्स पार्टनर्स को किसी प्रकार का रेमुनरेशन सैलरी फॉर्मेट में, बोनस फॉर्मेट में, कमीशन फॉर्मेट में दे सकती है। और कंपनी के रूप में अगर आप कोई एंटिटी बना रहे हैं और आप उस कंपनी में डायरेक्टर हैं, मैं शेयर होल्डर की बात नहीं कर रहा, डायरेक्टर हैं, तो एज अ डायरेक्टर आप कंपनी से भी रेमुनरेशन दोनों परिस्थिति में चार्ज कर सकते हैं। एक और इंपॉर्टेंट पक्ष दोस्तों आपकी नजर में लाता हूं। अगर आप एक पार्टनरशिप फर्म बनाते हैं तो income tax law presumptive taxation में यह कहता है जी आपके टर्नओवर का 6% 8% हम इनकम मान लेंगे नॉर्मल ट्रेडिंग या मैन्युफैक्चरिंग कंसर्न के केस में। लेकिन कंपनीज की साहब एक्चुअल इनकम टैक्सेबल होती है, उसमें प्रिजम्पटिव टैक्सेशन का कोई एस्पेक्ट नहीं होता। तो ये एक महत्वपूर्ण टैक्सेशन एस्पेक्ट है सर, जो आप ध्यान रख सकते हैं फर्म या कंपनी बनाने का निर्णय लेते समय। तो दोस्तों आज की इस वीडियो का बेसिक पर्पस आपके सामने फर्म और कंपनी के फॉर्मेशन, उसकी कंप्लायंस, उसके टैक्सेशन एस्पेक्ट्स को एक बार सिंपली सामने लाना था। फाइनल निर्णय आपको लेना है और इस निर्णय के लेने में आपके चार्टर्ड अकाउंटेंट, आपके tax consultant, आपके कंपनी सेक्रेटरी, आपके सीएमए, आपके टैक्स एडवोकेट आपको निश्चित रूप से मददगार होंगे। मेरा ये कहना निश्चित रूप से नहीं है कि मैं आपको पार्टनरशिप फर्म या कंपनी बनाने की ही एडवाइस कर रहा हूं, लेकिन मेरा ये कहना है आप अपने केस की परिस्थितियों को समझें और किसी कंसल्टेंट की हेल्प से ये डिसाइड करें कि मुझे फर्म बनाना है या कंपनी बनाना है। मैं आशा करता हूं आप इस वीडियो को उपयोगी, उपयोगी पाएंगे। यदि आपकी कोई क्वेरीज हो तो आप मुझे लिख सकते हैं, मैं उनका उत्तर देने का भरसक प्रयास करूंगा। थैंक यू वेरी मच दोस्तों, जय हिंद।